जय हिंद साथियों, मैं Exserviceman Sudhir आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। हमारे एक्स सर्विसमैन भाइयों को IBPS RRB Clerk के नोटिफिकेशन का काफ़ी इंतजार था, तो finally detailed notification IBPS RRB office assistant multipurpose वाला जारी हो चुका है। इस वीडियो में हम इस नोटिफिकेशन की मुख्य बातें, प्रीवियस ईयर की आईबीपीएस आरआरबी की प्री और मेंस की कट ऑफ और इस बार के नोटिफिकेशन में पिछली साल की अपेक्षा क्या क्या बदलाव हुए हैं वह जानेंगे। फिल करने की डेट है सेवन जून से लेकर के ट्वेंटी सेवन जून है। इसके अलावा जो प्री एग्जाम होने के टेंटेटिव डेट है वह जुलाई अगस्त ट्वेंटी फोर है और मेंस आपका सितंबर ट्वेंटी फोर में होगा। उसके अलावा प्रोविजनल अलॉटमेंट की जो टेंटेटिव डेट है जनवरी ट्वेंटी फाइव है। एज क्राइटेरिया की बात करें तो एक्स सर्विसमैन भाइयों ये उनकी सर्विस प्लस थ्री ईयर का वेटेज होता है। डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन और S C S T ex serviceman भाइयों को सर्विस के अलावा एट ईयर का और अलग से वेटेज दिया गया है। लेकिन साथियों मैक्सिमम एज लिमिट फिफ्टी ईयर होनी चाहिए। फिफ्टी सर्विसमैन भाइयों की डेफिनेशन इस बार के नोटिफिकेशन में प्रीवियस ईयर की अपेक्षा चेंज हुई है। कि डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन भाइयों के इस नोटिफिकेशन में जो डेफिनेशन दी हुई है वो disabled in operation against the enemy और डिस्टर्ब एरिया में होने की बात की गई है, जबकि प्रीवियस नोटिफिकेशन में प्रीस डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन भाइयों को भी कंसीडर किया जाता था। डिपेंडेंट भी अपनी डेफिनेशन इस नोटिफिकेशन के हिसाब से रीड कर सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज में बैचलर डिग्री है, यानी कि ग्रेजुएशन। एक्स सर्विसमैन भाइयों को रिटायरमेंट के बाद मिलने वाला डिफेंस ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट इसमें वैलिड होता है। ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज का जो प्री एग्जाम होगा उसमें रीजनिंग और क्वांट दो सब्जेक्ट पूछी जाएंगी, जो जो कि फोर्टी क्वेश्चन रहेंगे और फोर्टी मार्क्स के रहेंगे। टोटल आपका एट्टी मार्क्स का एग्जाम रहेगा, जिसमें टाइम आपको फोर्टी फाइव मिनट मिलेगा। इस एग्जाम का सिलेबस भी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो आंध्र प्रदेश से टोटल जो एक्स सर्विसमैन की वैकेंसी है पंद्रह हैं, जिसमें दस वैकेंसी एक्स सर्विसमैन की हैं और फाइव वैकेंसी डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन की हैं। प्रदेश से प्रीवियस ईयर की कट ऑफ रही थी फोर जीरो पॉइंट फाइव जीरो रही थी। जैसे आसाम में जो एक्स सर्विसमैन भाइयों की वैकेंसी है ट्वेंटी टू और वन जीरो है, यानी कि टोटल थर्टी टू वैकेंसी हो जाती हैं। पिछली साल तीस वैकेंसी थी आसाम से और जो कट ऑफ रही थी वह थर्टी वन रही थी। बिहार से ट्वेंटी थ्री और वन जीरो और एक बैंक की एन आर यानी कि नॉट रिपोर्टेड है। पिछली साल ओनली वन फाइव वैकेंसी थी बिहार से और जो प्री एग्जाम की कट ऑफ रही थी फोर्टी एट पॉइंट सेवन फाइव। तो इस बार बिहार से वैकेंसी ज़्यादा होने के कारण कट ऑफ में गिरावट आएगी।
उसी तरह से छत्तीसगढ़ में भी काफ़ी अच्छी वैकेंसी आपको देखने के लिए मिली है, जिसमें कि थर्टी टू और वन फोर हैं। पिछली बार ओनली थ्री जीरो वैकेंसी थी बिहार से और कट ऑफ रही थी forty five point seven five. तो इस बार छत्तीसगढ़ से भी कट ऑफ डाउन रहेगी प्रीवियस ईयर की अपेक्षा। गुजरात से जो वैकेंसी है वन फाइव और सेवन है और वन बैंक की नॉट रिपोर्टेड है। प्रीवियस ईयर में जो गुजरात की कट ऑफ रही थी वह फोर्टी नाइन रही थी वैकेंसी, जबकि गुजरात में ओनली जीरो नाइन थी। हरियाणा में जो वैकेंसी है एटीन एक्स सर्विसमैन की और डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन की आठ वैकेंसी रही थी। पिछली बार टोटल ट्वेंटी वैकेंसी थी और जो हरियाणा से कट ऑफ गई थी फिफ्टी नाइन पॉइंट फाइव जीरो गई थी। साथियों, प्रीवियस ईयर में IBPS RRB Clerk में एक्स सर्विसमैन और डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन दोनों की अलग अलग वैकेंसी नहीं दी जाती थी, दोनों की कंबाइंड ही वैकेंसी थी और कट ऑफ भी दोनों की एक ही लगती थी। लेकिन इस बार वैकेंसी अलग अलग दी गई है तो कट ऑफ भी अलग रहेगी एक्स सर्विसमैन और डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन की। हिमाचल प्रदेश में नाइन वैकेंसी हैं। पिछली बार भी हिमाचल प्रदेश में जीरो नाइन वैकेंसी थी और कट ऑफ रही थी फिफ्टी। जे एंड के में फाइव वैकेंसी हैं, एक बैंक नॉट रिपोर्टेड है। प्रीवियस ईयर में थर्टीन वैकेंसी थी और प्री की जो कट ऑफ रही थी थर्टी सेवन पॉइंट फाइव रही थी। झारखंड में ट्वेंटी वन वैकेंसी है, पिछली बार ओनली फाइव वैकेंसी थी और कट ऑफ रही थी six zero point seven five. Karnataka में वैकेंसी ट्वेंटी एट हैं और पिछली बार जो वैकेंसी थी फोर्टी फाइव थी, लेकिन कट ऑफ कर्नाटक में पिछली बार काफ़ी कम रही थी, ट्वेंटी सिक्स पॉइंट सेवन फाइव रही थी। इस बार थोड़ी बहुत ज़रूर बढ़ेगी। केरला में इस बार की जो वैकेंसी है ओनली वन फोर है, जबकि पिछली बार फोर्टी थ्री वैकेंसी थी और कट ऑफ रही थी फोर्टी फोर पॉइंट टू फाइव। तो इस बार केरला में कट ऑफ बढ़ने के काफ़ी आसार होंगे। उस मध्य प्रदेश में काफ़ी अच्छी वैकेंसी देखने के लिए मिली है, जिसमें एक अलग अलग बैंक में thirty five, one six, thirty और वन थ्री, यानी कि टोटल एमपी से नाइन्टी फोर वैकेंसी हो रही है, जबकि पिछली साल एमपी से फोर्टी सेवन वैकेंसी थी और जो कट ऑफ रही थी fifty two point seven five रही थी। इस बार एमपी से कट ऑफ काफ़ी कम रहेगी, लेकिन वैकेंसी ज़्यादा होने के कारण काफ़ी दूसरे अदर स्टेट के भी एक्स सर्विसमैन एमपी से फॉर्म भरेंगे। महाराष्ट्र की जो वैकेंसी है दो बैंकों में ten, four, seven, three, total twenty four हैं। पिछली बार ट्वेंटी नाइन थी महाराष्ट्र से वैकेंसी और जो कट ऑफ रही थी प्री एग्जाम की फोर्टी वन पॉइंट सेवन फाइव रही थी। उड़ीसा की बात करें तो दो बैंकों में वैकेंसी रिपोर्टेड है, जिसमें एक एक्स सर्विसमैन की नाइन और फोर और दूसरी ग्रामीण बैंक में ट्वेंटी वन वैकेंसी है ओनली एक्स सर्विसमैन की। इस तरह से टोटल थर्टी फोर वैकेंसी हो रही है उड़ीसा में, जबकि पिछली बार ट्वेंटी फोर वैकेंसी थी और कट ऑफ रही थी उड़ीसा से प्री एग्जाम के लिए फिफ्टी थ्री पॉइंट सेवन फाइव। Exam में काफ़ी अच्छी नंबर ऑफ वैकेंसी देखने के लिए मिली है, फोर्टीन नाइन वैकेंसी हैं टोटल एक्स सर्विसमैन और डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन भाइयों की। और पिछली बार पंजाब में ओनली वन थ्री वैकेंसी थी और कट ऑफ रही थी forty eight point five zero. Rajasthan में जो वैकेंसी है टोटल सिक्सटी फाइव वैकेंसी हैं और एक बैंक अभी नॉट रिपोर्टेड है। पिछली साल ट्वेंटी एट वैकेंसी थी और जो कट ऑफ रही थी फिफ्टी टू। तमिलनाडु में भी काफ़ी अच्छी वैकेंसी देखने के लिए मिली है, फिफ्टी थ्री वैकेंसी है टोटल और प्रीवियस ईयर में ट्वेंटी फोर वैकेंसी थी, कट ऑफ रही थी twenty nine point five zero. तो इस बार भी तमिलनाडु से काफ़ी कम कट ऑफ रहने वाली है। तेलंगाना से भी काफ़ी अच्छी वैकेंसी देखने के लिए मिली है, फिफ फाइव जीरो यानी कि फिफ्टी वैकेंसी है। पिछली बार काफ़ी कम वैकेंसी थी तेलंगाना से, सिक्सटीन वैकेंसी थी और जो कट ऑफ रही थी थर्टी फोर। यूपी से भी इस बार काफ़ी अच्छी वैकेंसी देखने के लिए मिली है। टोटल यूपी से बात करें तो सेवेंटी सिक्स प्रीवियस ईयर में फिफ्टी फोर वैकेंसी थी और जो कट ऑफ रही थी प्री एग्जाम की fifty six point two five रही थी। उत्तराखंड की बात करें तो ट्वेंटी टू वैकेंसी है टोटल, प्रीवियस ईयर में वन एट वैकेंसी रही थी और जो प्री की कट ऑफ रही थी उत्तराखंड से fifty two point five zero. West Bengal में दोनों कैटेगरी मिला के ओनली ट्वेंटी वन वैकेंसी रिपोर्टेड है। प्रीवियस ईयर में थर्टी फाइव वैकेंसी थी और कट ऑफ रही थी फोर्टी एट। साथियों, IBPS RRB Clerk में इस बार काफ़ी बड़ा बदलाव किया गया है। प्रीवियस ईयर में एक्स सर्विसमैन और डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन भाइयों की एक ही वैकेंसी रहती थी, अलग-अलग सेपरेट वैकेंसी नहीं रहती थी, जिससे कि कट ऑफ भी उनकी एक ही रहती थी। इस बार सेपरेट वैकेंसी भी दी है तो कट ऑफ भी उनकी अलग लगेगी। प्रीवियस ईयर का नोटिफिकेशन भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आप अपनी स्क्रीन पर previous year office assistant multipurpose का नोटिफिकेशन देख रहे हैं, जिसमें एक एक्स सर्विसमैन भाइयों की, एक्स सर्विसमैन और डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन भाइयों की अलग-अलग न दे करके एक ही दी हुई है। उसी तरह से बात करें डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन भाइयों की डेफिनेशन के बारे में, तो डिसेबल्ड ड्यूरिंग वार और in peace time but their disability being attribute की बात की गई थी। अब काफ़ी हमारे डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन भाइयों का क्वेश्चन रहेगा कि हमें कौन सा डॉक्यूमेंट डिसेबल्टी के लिए लगाना पड़ेगा, तो इसी नोटिफिकेशन में परफॉर्मा ए बी सी डी चारों दिए हुए हैं। तो डिसेबल्ड भाइयों को परफॉर्मा ए रिकॉर्ड ऑफिस से साइन करा करके देना होगा, जो डिटेल्ड नोटिफिकेशन में आपको 68 पेज नंबर पर मिल जाएगा। परफॉर्मा बी आपको 69 पेज नंबर पर मिल जाएगा, परफॉर्मा सी आपको 70 पेज नंबर पर मिल जाएगा और परफॉर्मा डी आपको 71 पेज नंबर पर मिल जाएगा। ये चारों परफॉर्मा एक्स सर्विसमैन भाइयों से रिलेटेड है। नोटिफिकेशन हमारे Telegram Group पर अवेलेबल है, तो आप वहां से जा करके इसको डाउनलोड करके विस्तृत जानकारी ले सकते हैं। Telegram Group का लिंक भी मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पोस्ट कर दूंगा। काफ़ी हमारे एक्स सर्विसमैन भाई अदर स्टेट से भी फॉर्म फिल करेंगे, लेकिन उनको अदर स्टेट की जो लैंग्वेज है वो आनी चाहिए। जहाँ से प्री और मेंस की कट ऑफ कम रहने की संभावना है, उसमें एक तो आसाम स्टेट है, दूसरा बिहार, तीसरा छत्तीसगढ़, उसके अलावा एमपी, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना और यूपी से भी इस बार थोड़ी बहुत कट ऑफ कम रहने के आसार हैं। स्टेट्स में अगर आप फॉर्म फिल करते हैं तो आपको थोड़ा कम कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने का मौका मिलेगा और आपके सिलेक्शन के आसार ज़्यादा हो जाएंगे। मेंस कट ऑफ की बात करें तो प्रीवियस ईयर की मेंस की कट ऑफ भी मैं आपको आपके स्क्रीन पर दिखा देता हूं। स्क्रीन पर previous year mains ex serviceman category cut off दे सकते हैं, जो कि आउट ऑफ हंड्रेड है। Total marks out of two hundred जानने के लिए आपको इस कट ऑफ को डबल करना पड़ेगा। आंध्र प्रदेश से एक्स सर्विसमैन की बात करें थर्टी टू पॉइंट नाइन फोर गई थी। उसी तरह से आसाम से twenty eight point zero seven, Bihar से thirty nine point double four, यह मेंस एग्जाम की कट ऑफ है आउट ऑफ हंड्रेड। छत्तीसगढ़ से thirty seven point seven eight, Gujarat से thirty seven point double four, Haryana से forty five point seven eight, Himachal Pradesh से four zero point one nine, and के से thirty seven point six nine, Jharkhand से forty five point double four, Karnataka से twenty six point six nine, Kerala से thirty eight point nine four, Madhya Pradesh से four zero point double two, Maharashtra से thirty six point double four, Manipur से forty one point five three, Orissa से जो कट ऑफ रही थी फोर्टी वन, पंजाब से thirty nine point eight five, Rajasthan से forty three point zero seven, Tamil Nadu से twenty eight point nine four और तेलंगाना से twenty seven point two eight, Uttar Pradesh से forty three point one nine, Uttarakhand से forty two point double eight और वेस्ट बंगाल से जो कट ऑफ रही थी thirty seven point double two. साथियों, यह कट ऑफ मेंस की है और आउट ऑफ हंड्रेड है। आउट ऑफ टू हंड्रेड करने के लिए आप मल्टीप्लाई बाई टू कर देंगे तो आपको out of two hundred cut off मिल जाएगी। इसके अलावा प्री और मेंस में IBPS RRB Clerk में सेक्शनल कट ऑफ भी रहती है, तो मैंने पिछली वीडियो में अपनी सेक्शनल कट ऑफ भी बताई हुई है, तो आप मेरी प्रीवियस ईयर कट ऑफ की वीडियो को वॉच करके सेक्शनल कट ऑफ भी पता कर सकते हैं। एक्स सर्विसमैन भाइयों के लिए बैंकिंग की जॉब सबसे अच्छी मानी जाती है, तो काफ़ी अच्छा सुनहरा मौका है आपको अपनी ड्रीम जॉब पाने का। तो आप अपनी अच्छे तरह से प्रिपरेशन करके मॉक टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा लगा करके, क्योंकि इसमें टाइम का शॉर्टेज आपको प्री एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा, तो मॉक टेस्ट से अपनी हेल्प ज़रूर लें। आगे भी मैं बैंकिंग एग्जाम की अपने एक्स सर्विसमैन भाइयों को जानकारी देता रहूँगा। धन्यवाद। जय हिंद।